ओम नमः शिवाय। आत्मा त्वं गिरजामती सहचरा प्राणा शरीरं ग्रहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधि स्थितिर् संचारा पदयो प्रदक्षिण विधि स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम भविष्यवाणी। आपके साथ मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा, लेकर आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। तो आइए देखते हैं सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के जो जातक हैं, इस हफ्ते आप महंगी खरीदारी कर सकते हैं, संभवतः अपना घर बदल सकते हैं या परिवार में किसी नए सदस्य का आगमन हो सकता है, जिसके चलते उत्सवपूर्ण माहौल बनेगा। आप किसी असाधारण पालतू जानवर को घर ला सकते हैं। आप किसी जिम, स्पा या प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र की सदस्यता ले सकते हैं ताकि अपने बढ़े वजन को आप नियंत्रित कर सकें। आपके सामने कई संभावनाएं मौजूद हैं। आपकी झोली भरी हुई है और यह सिर्फ छोटे-मोटे अवसरों से नहीं है। यह समय बेहद अनुकूल है जिसमें आपको हर काम में सफलता मिलेगी। तो आपके लिए उपाय है कि आप भगवान भोलेनाथ की, शिव जी की आराधना करें, वो आपके लिए काफी लाभकारी रहेगा। वृषभ राशि। तो वृषभ राशि वाले इस सप्ताह आप जोश से भरे हुए हैं और चमत्कारिक काम करने वाले हैं। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा है, कम से कम आप अच्छा महसूस कर रहे हैं और इसका लाभ आपको मिलेगा। आपका अहंकार बढ़ सकता है, आप गलतफहमियों के शिकार भी हो सकते हैं और झगड़े फसाद में भी फंस सकते हैं। आपका रोमांटिक जीवन में प्यार बढ़ेगा। जो लोग शादीशुदा हैं वे अपने रिश्ते को नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे और अविवाहित इतनी तत्परता से किसी को पाने का प्रयास करेंगे मानो ये दुनिया जल्द ही खत्म होने वाली है। आपके लिए उपाय है कि आप भगवान बृहस्पति देव की आराधना करें, ऐसा करना आपके लिए शुभ रहेगा। अब मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के जो जातक हैं, इस सप्ताह आप खुद को संगठित करेंगे, हकीकत का सामना करेंगे और आपको एहसास होगा कि जीवन में कुछ भी मुफ्त में हासिल नहीं होता। आप कठिन और परिश्रम करेंगे। और मैं यहां जोड़ दूं कि एक अवधि का प्रभाव अक्सर दूसरी अवधि में भी शामिल हो जाता है। इस हफ्ते आपके साथ भी कुछ ऐसा होने वाला है। मैं कोई भगवान नहीं हूं, मैं आपका प्रिय ज्योतिषी हूं जो आपसे दूर बैठा हूं। याद रखिए कि ये सामान्य भविष्यवाणियां हैं, मेरे पास आपकी व्यक्तिगत जन्म कुंडली नहीं है। ज्योतिष विज्ञान कभी भी आपको कुछ करने पर मजबूर नहीं करता है, बल्कि वह सिर्फ प्रेरित करता है। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप गणेश जी की आराधना करें, वो आपके लिए शुभ रहेगा। अब आते हैं कर्क राशि। तो कर्क राशि के जो जातक हैं वो कठोर और त्वरित निर्णय लेना आपकी प्रमुख ताकत नहीं है। इस हफ्ते आप अपनी इस कमजोरी से ग्रस्त रहेंगे। इस प्रक्रिया में महत्वपूर्ण सौदों को आप खो देंगे और आपके पारिवारिक जीवन में काफी कुछ घटित हो रहा है, जिसमें जमीन जायदाद के लिए विवाद भी शामिल है। अगर अब तक सब कुछ सामान्य था तो अब तैयार रहने का समय आ गया है और इस सप्ताह आपका ध्यान पारिवारिक मामलों पर पूरी तरह केंद्रित रहेगा। आपको अपना आलसी व टालू रवैया छोड़कर मेहनत करने के लिए कमर कस लेनी चाहिए। ऑफिस में कोई उत्सव भी मना सकते हैं। धन संबंधी मामलों के लिए समय बहुत अच्छा है। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप भगवान भोलेनाथ की आराधना करें। अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह रिश्तों में स्थिरता, प्यार और लालसा बनी रहेगी। आप प्रेम संबंधों को मजबूत गिरफ्त में हैं। यदि किसी अजगर की कुंडलियों में फंसे होने से भी ज्यादा अजीब हैं और आप असहाय होकर बाहर निकलने के लिए फड़फड़ा रहे हैं तो इसका समाधान करने की अपनी इच्छा शक्ति का उपयोग करें। आप परोपकारी मुद्रा में हैं और आदर्श रोमांस को ही तरजीह देते हैं। आपको परिवार का साथ मिलेगा और बच्चों के साथ समय बिताएंगे। इमोशनली अपने आप को थोड़ा बैलेंस रखें और मेडिटेशन करें। गणेश और आपके लिए जो शुभ उपाय है, गणेश जी की आराधना करें। ऐसा करना आपके लिए हर तरह से शुभ रहेगा। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि के जो जातक हैं, आपके जीवन में अब पहले से भी अधिक स्थिरता आएगी। आप नए सौदे करेंगे और दूसरों से विचार विमर्श करते हुए खुद को जागरूक करेंगे। आप अपने कदम बहुत ही सावधानी से आगे बढ़ाएंगे। आप किसी गुरु की तलाश कर सकते हैं या दूसरी संस्कृति से जुड़ा कोई व्यक्ति आपको प्रभावित भी कर सकता है। वह व्यक्ति आध्यात्मिक भी हो सकता है। हालांकि आप काफी कुछ सीखने का प्रयास करेंगे और एक बेहतर व्यक्ति के तौर पर उभर कर सामने आएंगे। बच्चे आपके जीवन में खुशियां लाएंगे और आपके परिवार में किसी नए सदस्य का आगमन भी हो सकता है। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप माता रानी की आराधना करें, आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। अब आते हैं तुला राशि।
तो तुला राशि के जो जातक हैं, आपके जीवन में हर चीज की अधिकता है, सब कुछ एक साथ हो रहा है, फिर भी कुछ निर्णायक घटित नहीं हो रहा है। आपके परिवार में कोई बीमार पड़ सकता है या फिर कोई पुराना त्वचा संक्रमण फिर से उभर सकता है। ऐसे में आपका समय विशेषज्ञों के साथ बीतेगा। इससे पहले कि आप बुरी तरह फंस जाएं, संक्रमण की जड़ तक पहुंचने का प्रयास करें। रिश्ते भी इस हफ्ते थोड़े पेचीदे हो सकते हैं और आपने जो नहीं किया उसका इल्जाम भी आपके सिर पर आ सकता है। आपका समय कानूनी मामलों या कोर्ट के बाहर निपटारे में भी बीतेगा। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप गणेश जी की आराधना करें और आपके लिए यही लाभकारी रहेगा। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, अगर आप कोई किताब लिख रहे हैं या कला या संगीत से जुड़े हैं या फिर किसी भी रचनात्मक कार्य का हिस्सा हैं, तो आपको कोई बड़ी वित्तीय सफलता मिलने वाली है और आपका समय भी अच्छा बीतेगा। इस हफ्ते आपको पुरस्कार, प्रतिफल, प्रशंसा और यश मिलेगा। आप किसी एनजीओ से जुड़कर सामाजिक कार्य करेंगे या फिर जरूरतमंदों की मदद करेंगे। जो लोग शेयर बाजार या प्रॉपर्टी डीलिंग से जुड़े हैं, उनके लिए भी यह सप्ताह बहुत अच्छा है। सप्ताह के अंत में परिवार के साथ एंजॉय करने का विस्तृत प्लान भी बना सकते हैं। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप हनुमान जी की आराधना करें, आपके लिए श्रेयस्कर है। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं, इस सप्ताह उनको हर प्रकार के खर्चे करने पड़ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप पैसे बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन खर्च करने की बाध्यता तीव्र और जरूरत पर आधारित है। परिवार को आपके ध्यान और समय की आवश्यकता है और बढ़ती महंगाई आपकी मुश्किलें और भी बढ़ा रही है। इस समय आपके लिए कड़े निर्णय लेना मुश्किल हो सकता है, लिहाजा आप उन जगहों पर पहुंचने में नाकाम हो सकते हैं जहां आपकी जरूरत सबसे ज्यादा है। इस समय जुए या सट्टेबाजी को नजरअंदाज करें। अगर आप नए सौदों पर हस्ताक्षर करने जा रहे हैं तो कानूनी सलाह भी जरूर लें। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप गणेश जी की आराधना करें, आपके लिए शुभ है। अब आते हैं मकर राशि। तो मकर राशि के जो जातक हैं उनके लिए ये सप्ताह आप वही पहुंच चुके हैं जहां से आपने सफर की शुरुआत की थी। आप रचनात्मक हैं और आपका ध्यान पूरी तरह केंद्रित है और आप में असीम ऊर्जा मौजूद है। आपको सामूहिक गतिविधियों में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा जो आपको काफी पसंद भी है। आपके जीवन में प्यार का आगमन होगा और किसी और से प्यार करना भी आपके जीवन को आपके लिए मजबूत और सुदृढ़ बनाता है। घरेलू जीवन के कुछ कांटे आपके सामने उभर कर आ सकते हैं जिन्हें आप दूर करने का प्रयास भी करेंगे। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि सिर्फ आप गणेश जी की आराधना करें और यह आपके लिए श्रेष्ठतम है, काफी लाभकारी भी रहेगा। अब आते हैं कुंभ राशि।
तो कुंभ राशि के जातकों को चूंकि आपने यह तय किया है कि आप दुनिया की अलग-अलग जगहों और जीवन के अलग-अलग क्षेत्रों को खोजना चाहते हैं, लिहाजा इस हफ्ते आप अकेले यात्रा पर जाएंगे। वैसे तो आप उनमें से हैं जो समूह में यात्रा करना पसंद करते हैं, लेकिन इस हफ्ते आप एक अपवाद प्रस्तुत करेंगे कि नए लोगों से मिलने के कारण आपको मौज मस्ती करने का मौका मिलेगा और जीवन में नई संभावनाएं भी प्रबल होंगी। आप किसी पालतू पशु को गोद ले सकते हैं, म्यूजियम्स व पार्कों में समय बिता सकते हैं और विश्राम भी कर सकते हैं। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप हनुमान जी की आराधना करें, ये आपके लिए श्रेष्ठतम उपाय है। अब आते हैं आखिरी राशि मीन राशि। तो मीन राशि के जातकों को आपके भीतर अंतर्विरोधों का पूरा पुलिंदा मौजूद है। आप सब कुछ एक बार में ही प्राप्त कर लेना चाहते हैं और फिर भी यह नहीं समझ पा रहे हैं कि कहां से शुरुआत करें। यह ठीक वैसा ही है मानो आप कहीं जाने के लिए तैयार बैठे हों पर यह नहीं जानते हैं कि आपको जाना कहाँ है। आप अपनी ही दुनिया में मगन हैं और राक्षसी प्रवृत्ति वाले लोगों को बख्शने के मूड में भी नहीं है। यह समय थोड़ा विचलित करने वाला हो सकता है, लेकिन आप यह हफ्ता समाप्त होने से पहले रोशनी की कोई किरण ढूंढने में सफल रहेंगे और आप स्पष्टवादी, स्वतंत्र और निडर हैं। तो इसके लिए आपको उपाय है कि आप भगवान शिव की आराधना करें, ये आपके लिए श्रेष्ठतम उपाय है। आज के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर हाजिर होते हैं आपके नए राशिफल के साथ। मंत्रार्था सफला संतु, सफला संतु मनोरथा, शत्रूणां बुद्धिनाशाय मित्राणां मुदयस्तव। ओम नमः शिवाय।